तो क्या हाल चाल, बढ़िया एकदम। आज की क्लास को हम लोग बेहतरीन तरीके से स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज हम लोग Hindi Godhuli का, जैसा कि आपको पता है कि हम लोग जीरो टू hero batch की शुरुआत कर चुके हैं, उसमें हम लोग जहाँ तक पढ़ चुके हैं डे नंबर सेवन तक, ठीक है। और ये हमारा डे एट होने वाला है, ठीक है। तो आज हम लोग ने जैसा कि पहले ही नेक्स्ट पिछली क्लास में हमने बताया कि हिंदी के शॉर्ट क्वेश्चन आंसर को करने वाले हैं। तो चलिए शॉर्ट क्वेश्चन आंसर को करते हैं जो आपके टू नंबर्स लाने के लिए कंफर्म होंगे, टू टू नंबर के क्वेश्चंस को, ठीक है। चलिए तो क्या हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं? चलिए स्टार्ट ही करते हैं। अगर जिसने लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ तीनों कर दीजिए, क्योंकि ये सीज़न आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं अपनी इसकी क्लास, बेहतरीन सी क्लास होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए पहला को हम लोग ये जान लेते हैं कि आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले आज हम लोग पढ़ेंगे टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस जो हमारे शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे, जो आपके टू नंबर्स पक्के करवाते हैं, ठीक है। टू नंबर्स के हर एक क्वेश्चन यानी कि आपके फाइव मार्क्स का आते हैं, तो टेन नंबर्स आपके कंफर्म होंगे यहाँ से। प्लीज़ चलिए जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, अगर आगे नहीं किए तो प्लीज़ चलिए कर लीजिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सॉरी क्वेश्चन है पहला हमारा खोखा। खोखा कौन था ये जल्दी से बता दीजिए। खोखा कौन था? खोखा सेन साहब का कौन था जल्दी से बताइए। खोखा कौन लगता था? खोखा कौन था जल्दी से बताइए। पहले क्वेश्चन को हम बाद में पढ़ेंगे, पहले ये बताइए जल्दी से थोड़ा सा ऑब्जेक्टिव कि खोखा कौन था। खोखा सेन साहब का बेटा था, सेन साहब का बेटा था, है ना, सेन साहब का बेटा। और सेन साहब की कितनी पुत्रियां थी जल्दी से बताइए। सेन साहब के पांच पुत्रियां थी, ठीक है। उसके बाद ये गिरधर लाल कौन था? गिरधर लाल कौन था जल्दी से बताइए। गिरधर लाल हमारे सेन साहब के किरानी का काम करते थे, ठीक है। और मदन मदन के पिता भी थे, ठीक है। चलिए मदन के पिता। आप चलिए क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं आराम से, पूरा इजी तरीके से पढ़ेंगे। चलिए खोखा किन मामलों में अपवाद था? तो खोखा जो था सेन साहब का बेटा कासू घर में बनाए गए नियम के मामले में अपवाद था। वो हमेशा अपने मन के अनुसार ही कार्य करता था और लड़कियों को ऐसी आज़ादी नहीं थी। तो खोखा किन मामलों में अपवाद था? तो हमारे उसके घर के रूल में, हम लोग कह सकते हैं कानून में वो अप, अपवाद था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि जातिवाद के पोषक उसके पक्ष में क्या तर्क देते हैं? तो जातिवाद के जो पोषक होते हैं उसके पक्ष में क्या तर्क देते हैं? तो इस चैप्टर कौन सा चैप्टर से लिया गया है? तो ये आपका श्रम विभाजन, श्रम विभाजन, श्रम विभाजन और जाति प्रथा से लिया गया है, ठीक है। अच्छा, इसके लेखक कौन है हमारे? इसके लेखक है doctor B R Ambedkar, doctor B R Ambedkar, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को जल्दी से कर लेते हैं।
जातिवाद के पोषक इस आधुनिक समाज में कार्यकुशलता के लिए श्रम विभाजन को आवश्यक मानते हैं और कहते हैं कि जाति प्रथा भी श्रम विभाजन का ही दूसरा रूप है, इसलिए इसमें कोई बुराई नहीं है। ठीक है, जातिवाद के पोषक में उसके क्या पक्ष देते हैं कि जातिवाद जो है वो ऐसा पोषक है जो कार्यकुशलता के लिए श्रम विभाजन को आवश्यक मानता है, जिसके कारण से जाति प्रथा भी श्रम विभाजन का ही दूसरा रूप है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, पामपति कौन थी और वो शहर क्यों ला गई, लाई गई थी? तो पामपति वल्लियमाल की पुत्री थी और गांव में primary health centre, primary health centre के डॉक्टर के कथानुसार मदुरई शहर के बड़े अस्पताल में चिकित्सा के लिए लाई गई थी। पंपति कौन थी? पंपति वल्लियमाल की पुत्री थी जो गांव के प्राइमरी हेल्थ सेंटर में लाई गई थी डॉक्टर के कथानुसार। डॉक्टर के बोलने के मदुरई शहर में, कहाँ पर? मदुरई शहर में अस्पताल में चिकित्सा के लिए लाई गई थी। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बेटे के आंसू कब आते हैं और क्यों? तो ये क्वेश्चन आपका कहाँ से है? ये अक्षर ज्ञान कविता से है, तो प्लीज़ इसको आप लोग पढ़ लेना, है ना। अंगों को लिखते समय बेटे की आंख में आंसू आ जाते हैं क्योंकि कई बार कोशिश करने के बावजूद भी वो अंगों को नहीं लिख पाता। एकदम सिंपल सा आंसर लिखना है। मैंने आपको खुद बैठ के लिखा है, तो जल्दी से आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, अगर लाइक नहीं किए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नागरी लिपि को देवनागरी क्यों कहते हैं? क्योंकि नागरी लिपि को देवनागरी कहने के लिए पीछे लेखक के अनुसार कई कारण हैं। कुछ विद्वान का मत है कि इस लिपि का प्रयोग सबसे पहले गुजरात के नगर ब्राह्मणों ने किया था, इस, इसलिए इसे देवनागरी लिपि कहते हैं। दूसरा, काशी के पंडितों का मत है कि काशी देवों की भूमि और सबसे पहले इस लिपि का प्रयोग भी हुआ में ही हुआ, इसलिए इसका नाम देवनागरी लिपि है। इस प्रकार और कई मत देखने को मिलते हैं। तो इसमें ये क्वेश्चन आप लोग एकदम सिंपल सा क्वेश्चन को एक आसान से लैंग्वेज में लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि नदी तट पर लेखक को किसकी याद आती है और क्यों? नदी के तट पर लेखक को विनोद कुमार शुक्ल की एक कविता नदी चेहरे लोगों की याद आती है, क्योंकि उस कविता में लेखक ने नदी के किनारे के बारे में बहुत अच्छा भाव लिखा था। ठीक है, तो ये कौन सा चैप्टर से लिया गया है? ये आविन्यो जो आपका चैप्टर है पद्य गद्य खंड में, उससे लिया गया गोधूली का बुक से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ रहा है बहुत बेहतरीन तरीके से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेखक की दृष्टि में सच्चे भारत के दर्शन कहाँ हो सकते हैं और क्यों? लेखक की दृष्टि में सबसे सच्चे भारत का दर्शन कहाँ होगा? ग्रामीण इलाके में होता है, जो कि मुंबई, दिल्ली, कोलकाता जैसे शहरों में क्यों नहीं हो पाती है, क्योंकि भारत की असली संस्कृति ग्रामीणों में ही निहित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बढ़ते नाखूनों द्वारा प्रकृति मनुष्य को ये क्या याद दिलाती है? कि बढ़ते नाखूनों द्वारा प्रकृति को मनुष्य को याद दिलाती है कि उसे पार्श्व वृत्ति की याद दिलाती है, पार्श्व वृत्ति की यानी कि पुराने ज़माने की याद आती है, यानी कि हमारे हमारे ये कह सकते हैं पूर्वज, है ना, पूर्वज की याद दिलाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ रहा है एकदम बेहतरीन तरीके से, अपने शब्दों में पहली बार दिखे बहादुर का वर्णन कीजिए। बहादुर एक लड़का था जो हमारे बारह तेरह साल का था, जो नेपाल से आया हुआ था, ठीक है। अमरकांत के घर में पहली बार आया था। गोरा रंग, चपटा सा मुँह, हाफ पैंट हाफ शर्ट, भूरा रंग का जूता एवं गले में स्काउट गाइड का रुमाल लिए हुए खड़ा था, ठीक है। चले, और अच्छा ये जो बहादुर है उस इस क्वेश्चन में पाँच मार्क्स का कभी कभी आ जाता है तो कभी दो मार्क्स का आ जाता है। तो आप लोग अगर पाँच मार्क्स का आएगा तो कुछ बड़ा लिख लेना, अगर दो नंबर का आएगा तो ये चलेगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लखनऊ और रामपुर के बिरजू महाराज का क्या संबंध है? लखनऊ और रामपुर के बिरजू महाराज का गहरा संबंध था क्योंकि उनकी तीनों बहनों का जन्म रामपुर में एवं बिरजू महाराज का जन्म लखनऊ में हुआ था। बिरजू महाराज का भी कई बार लखनऊ आना जाना होता था। तो क्या था बिरजू महाराज का संबंध कि उन्होंने तीनों बहन का जन्म रामपुर में हुआ था और बिरजू महाराज का सिर्फ जन्म लखनऊ में हुआ था, वही संबंध था बस, और कुछ ज़्यादा संबंध नहीं था, ठीक है। चलिए आगे चलते तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, झोले में मछलियाँ लेकर बच्चे दौड़ते हुए पतली गली में क्यों घुस गए? क्योंकि उन्होंने सोचा था कि चौड़ी गली में काफ़ी भीड़ थी और बरसात भी हो रही थी, तो ये नहीं होगा, तो ये मतलब आधा ही है आंसर। तो यहाँ पर हम लोग इसलिए लिखेंगे क्योंकि झोले में मछलियाँ मर ना जाए, मछलियाँ कहीं मर ना जाए, है ना, मछलियाँ मर जाएगी, इसीलिए वो लोग जल्दी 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 अपने घर जा रहे थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वाणी कब विष के समान हो जाती है? जब मनुष्य राम नाम को छोड़कर कोई अन्य शब्द बोल देता है तो उसकी वाणी विष के समान हो जाती है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, कविता का समापन करते हुए कवि को अपने किन आदेशों का जिक्र करते हैं, अंदेशों का जिक्र करते हैं और क्यों? कविता का समापन करते हुए कवि कहते हैं कि बचाना है जंगल को मरुस्थल हो जाने से, यानी कि हमारे जंगल को मरुस्थल होना जाने से बचाना होगा, मरुस्थल मतलब रेगिस्तान हो जाने से बचाना है मनुष्य की जंगल, मनुष्य को जंगल हो जाने से, क्योंकि वर्तमान समय में मनुष्य पर्यावरण का दुरुपयोग कर रहा है। मनुष्य को जंगल हो जाने से, यानी कि हमारा अगर मनुष्य नहीं रहेगा, मनुष्य है ना, जंगल हो जाने से, क्योंकि वर्तमान समय में मनुष्य पर्यावरण का दुरुपयोग कर रहा है, ठीक है। आगे चलते कवि ने माली मालिन किसे कहा है, क्यों क्यों माली मालिन किसे कहा है? क्यों कृष्ण राधा ने, रसखान, रसखान ने कहा है कृष्ण और राधा को। कवि के अनुसार जिस प्रकार पुष्प वाटिका में माली मालिन का कार्य पुष्प की देखभाल करना है, उस ठीक उसी प्रकार प्रेम कार्य प्रेम वाटिका में कृष्ण राधा करते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। कहीं कवि कहाँ है अपने आंसुओं को पहुंचाना चाहता है और क्यों? कवि घनानंद अपने आंसुओं को सुजान के आंगन तक पहुंचाना चाहते हैं क्योंकि कवि सुजान का विरह वेदना में रो रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, कवि कहाँ अपने आंसुओं को पहुंचाना चाहता है और क्यों? कवि घनानंद ने अपने आंसुओं को, तो वही क्वेश्चन आ गया ना, चलिए कोई नहीं।
आगे चलते, कवि ने डेफली किसे कहा है और क्यों? कवि प्रेम घन वैसे लोगों को डफली, डफाली कहा है जो लोगों की झूठी प्रशंसा करके चापलूसी करते, जो चापलूसी करते उसे भी डफाली आप लोग कह सकते हैं, ठीक है। आगे चलते, भारत माता अपने ही घर में प्रावेशनी क्यों बनी हुई है? भारत माता अपने ही घर में प्रावेशिनी बनी हुई है क्योंकि इनके समान भारतीय लोगों पर अंग्रेज अत्याचार कर रहे हैं और ये चुपचाप देख रही है, जैसे कोई प्रवासी या मेहमान किसी दूसरे के घर में चुपचाप देखता है, इसलिए भारत माता पूरी नाराज है हम, हम लोग से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ रहा है, कविता का समापन करते हुए कवि को अपने किन अंदेशों का जिक्र करते हैं, क्यों? अरे यार एक ही चीज़ क्यों आ रहा है बार बार? चलिए कोई नहीं, इस क्वेश्चन को भी ड्रॉप कर देते हैं क्योंकि हमने पढ़ा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, रंगप्पा कौन था और वो मंगम्पा से क्या चाहता था? रंगप्पा कौन था? रंगप्पा गाँव का लंपट और जुआरी था, मंगम्मा से धन चाहता था, इतना ही नहीं वो मंगम्मा के अनाथ समझकर इसकी इज्जत भी वो लूटना चाहता था। बताओ कितना खराब आदमी था ना ये रंगप्पा। ये चैप्टर कौन सा है? द-, दही वाली मंगम्मा, दही वाली मंगम्मा वाली, ए, मंगम्मा से ये क्वेश्चन को लिया गया है, ठीक है। चलिए तो हम लोग अब एक और क्वेश्चन है, शानदार लवादा किसका गिर जाएगा और क्यों? भगवान का शानदार लवादा गिर जाएगा क्योंकि जिसने कपोलों की नरम सैया में भगवान की कृपा दृष्टि विश्राम करती थी वो भक्त ही नहीं रहेगा, है ना। जो भगवान का कृपा दृष्टि की विश्राम करती थी वो भक्त ही नहीं रहेगा, तो शानदार लवादा भगवान का गिर जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं तो हमारा नेक्स्ट क्लास में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। अच्छा आप लोग को ये पता हो गया कि हिंदी का जो है वो मैंने टॉप ट्वेंटी लेके आया, जिसमें से आपको दस तो रहेंगे ही। चलिए तो ठीक है, फिक्स बात है। अब मैथ का हम लोग लेके आ रहे हैं जिसमें से थर्टी ऑब्जेक्टिव्स करेंगे, ठीक है, थर्टी एम सी क्यू करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो बने रहिए मेरे साथ और अपना ख्याल रखिए। तब तक के लिए बाय बाय, पढ़ते रहिए और ख्याल रखिए।